तो आद्रा नक्षत्र में बनता है दोस्तों दाल पूरी और खीर। इसे खाने से किसानों के चेहरे पे मुस्कान आती है, क्योंकि आद्रा नक्षत्र से कृषि कार्यक्रम शुरू हो जाता है दोस्तों। बीज गिर जाता है धान का इसके वर्षा से, और किसानों की धान की रोपियाँ सम होने शुरू हो जाती है दोस्तों। और क्योंकि हमारे पूर्वज कहते थे कि आद्रा नक्षत्र में खीर खाने से चिरंजीवी होते हैं दोस्तों। तो आज हम लोग भी वही आद्रा नक्षत्र मना, मनाते हैं। बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है और इंद्र भगवान को प्रसन्न किया जाता है कि वो वर्षा देंगे तो धान की रोपनी शुरू हो जाएगी दोस्तों। तो बिहार के कोने कोने में मनाया जाता है दोस्तों और छः जुलाई तक है ये आद्रा नक्षत्र। तो आप लोगों ने नहीं मनाया है तो ज़रूर मनाइए। तो इसमें दाल पूरी, चावल की खीर और आलू परवल की सब्जी और ऋतु फल जैसे आम, जामुन ये सब का प्रधान है। इसके साथ इंद्र भगवान का भोग लगाया जाता है, प्रसन्न किया जाता है। तो हम वही आलू परवल की स्पेशल सब्जी बनाते हैं दोस्तों। तो आप लोग भी मनाइए आद्रा नक्षत्र। तो हमने परवल को फ्राई कर लिया है दोस्तों और यहीं में डाले हैं उसी तेल में, बचे हुए तेल में जीरा और प्याज, क्योंकि आलू पूरी के साथ खाने वाला सब्जी थोड़ा तीखा होता है तो चार हरी मिर्च काट के डाला है। और यहीं पे बेसिक से मसाले जैसे अदरक, लहसुन, धनिया, हल्दी, मिर्ची, बस सभी को डाल के अच्छी तरीके से भून लेंगे दोस्तों। बहुत ही टेस्टी सब्जी बनाऊँगी दोस्तों। ये स्पेशल आलू परवल की सब्जी बनती है इस तरीके से आद्रा नक्षत्र में। तो मसाला भून चुका है, यहीं पे डालेंगे टमाटर एक काट के, इसे भी अच्छी तरीके से भून लेंगे। तो हरियाली चारों तरफ छा जाती है हमारे यहाँ, मतलब कि पूरे बिहार में, पूरे भारत में मनाया जाता है दोस्तों। तो यहाँ पे किसान बहुत झूमते नाचते गाते हैं और प्रधान है तो औरतों लोग औरत लोग हरी हरी चूड़ियाँ पहनती है दोस्तों हरियाली के लिए। तो आप लोग भी ज़रूर मनाइए। तो स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और धनिया पत्ती और ज़रूरत के हिसाब से पानी डाल के इसकी ग्रेवी करेंगे तैयार। देख लीजिए। और गरम मसाला डालेंगे और इसे धीमा आंच पे परवल को सॉफ्ट होने तक पकाएंगे। बहुत ही स्पेशल सब्जी है दोस्तों आद्रा की स्पेशल सब्जी, तो ज़रूर बनाइए और ज़रूर मनाइए। तो यहीं पे सब्जी हमारी तैयार हो गई है दोस्तों। तो यहाँ पे एक बड़ा चम्मच कस्तूरी मेथी डालेंगे, इसे भी मिला देंगे अच्छी तरीके से और ढक के छोड़ देंगे हम इसे पाँच सात मिनट के लिए। अच्छी तरीके से मिला के और ढक के छोड़ देंगे, गैस बंद कर देंगे। और बॉयल आलू है दोस्तों तो ये गाढ़ी हो जाएगी। तो बहुत ही शानदार रेसिपी तैयार है। अगर ये अद्रास्पेशलरेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कमेंट सब्सक्राइब कीजिएगा।